नमस्कार चलिए सुनते हैं हरसंकर परसाई जी का लिखा व्यंग असलील साहर में ऐसा सोर था कि असलील साहित का बहुत प्रुचार हो रहा है अकबारों में समाचार छपते कि सड़कों के किनारे खुले आम असलील पुस्तकें लिक रही हैं दस बारा उस साही समासुधारक यूकों ने एक टूली बनाई और तैं किया कि जहां भी मिलेगी ये पुस्तक छीन लेंगे और उसकी सारवजनी खूली जलाएंगे उन्होंने एक दुकान पर छापा मार कर बीस पचीस असलील पुस्तकें हाथों में की हर के पास दो या तिन किताबे थी मुखिया ने कहा आज तो देर हो गई कलसाम को अकबार में सूचना देकर परसो किसी सारवनी का स्थान पर इने जलाएंगे परचार करने से दूसरे लोगों पर भी असर पड़ेगा कलसाम को सब मेरे घर पर मिलो पुस्तकें मैं एकटी अभी घर नहीं ले जा सकता बीस पचीस हैं पीता जी और चाचा जी भी हैं देख लेंगे तो आपत हो जाएंगी एक एक दो दो पुस्तकें तुम लोग छिपा कर घर ले जाओ कल साम को ले आना दूसरे दिन साम को सब मिले पर किताबे कोई नहीं लाया था मुखिया ने कहा किताबे दो तो मैं इस बोरे में छिपा कर रख दू फिर कल जलाने की जगा बोरा ले चलेंगे किताब कोई लाया नहीं था एक ने कहा कल नहीं परसो जलाना पढ़ तो लें दूसरे ने कहा अभी हम पढ़ रहे हैं किताबों को दो तीन दिन बाद जला देना अब तो किताबे जपती कर लिये उस दिन जलाने का कारकरम नहीं बन सका तीसरे दिन फिर किताबें लेकर मिलने का तैं हुआ तीसरे दिन भी कोई किताब नहीं लाया एक ने कहा अरे यार फादर के हाथ किताबें पढ़ गई वे पढ़ रहे हैं दूसरे ने कहा अंकिल पढ़ ले तब ले आऊंगा तीसरे ने कहा भावी उठा कर ले गई बोली कि दो-तीन दिनों में पढ़ कर वापस कर दूँगी चाउते ने कहा अरे पढ़ो उसकी चाची मेरी गैराजरी में उठा ले गई पढ़ ले तो दो-तीन दिन में जला देंगे असलील पुष्टके कभी नहीं जलाई गई वे अब अधिक व्यवस्तिक धंग से पढ़ी जा रही है धन्यवाद अभी आप सुन रहे थे हरिसंकर परसाई जी का लिखा भ्यंग असलील